DTA Bhagalpur is back again. आइए मित्रों, पार्ट थ्री भाषा शिक्षण की विधियाँ, पार्ट वन के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। कविता शिक्षण में समीक्षा विधि का प्रयोग किया जाता है। तो समीक्षा विधि जो एक्सप्लेनेशन मेथड होता है उसका प्रयोग तो छोटे स्तर में तो बच्चे में ज़्यादा तार्किकता डेवलप नहीं होती है, इसीलिए प्राथमिक स्तर नहीं लेंगे one two five, six to eight माध्यमिक स्तर लेना नहीं है, उच्च कक्षाओं में हायर लेवल में प्रयोग कर सकते हैं। हायर लेवल के लिए सी नंबर उत्तर होगा। नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर पर व्याकरण शिक्षण के संबंध में कौन सा कथन सही है? व्याकरण का टीचिंग करने के लिए तो औपचारिक व्याकरण शिक्षण होना चाहिए। औपचारिक अर्थात मेथड के अनुसार, नियम कायदे कानून फॉर्मल तरीके से। अनौपचारिक व्याकरण शिक्षण होना चाहिए। यस, खेल खेल के माध्यम से, अनौपचारिक नॉन फॉर्मल ढंग से, बच्चे के परिवेश से जोड़ करके होना चाहिए। अनौपचारिक अर्थात नियम कायदे कानून से थोड़ा बहुत हट करके, अनौपचारिक माध्यम से, नॉन फॉर्मल तरीके से। और दो नंबर हमारा उत्तर होगा। चलिए डी नंबर नहीं होगा, बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि एक नंबर नहीं लेंगे, प्राथमिक स्तर की बातें हैं ना। नेक्स्ट, व्याख्या विधि किस विधि का विस्तारित रूप है? व्याख्या विधि, तो व्याख्या विधि लेक्चर मेथड जो होता है, व्याख्यान विधि, तो किसका रूप है? शब्दार्थ विधि, शब्द का अर्थ बताते हैं, व्याख्या करते हैं, लेक्चर वगैरह, तो एक नंबर तो होगा हमारा। तुलना विधि यह तो विश्लेषण विधि का है, गीत विधि नहीं, व्यास विधि नहीं, यह सब संस्कृत में प्रयोग करते हैं खासतौर पे व्यास विधि। एक नंबर हमारा शब्दार्थ, मीनिंगफुल मीनिंग बताते हैं। निम्न में कौन सी एक व्याकरण शिक्षण की विधि नहीं है? तो कौन सी विधि नहीं है? तो व्यास विधि नहीं है। व्यास विधि, व्यास मेथड विस्तारित करते हैं व्याकरण शिक्षण की विधियों। आगमन विधि है, निगमन विधि, समवाय विधि, समवाय विधि भी होती है। समवाय विधि समक्ष में रख करके, जैसे एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करने के लिए फॉर्मेट वगैरह बनाते हैं, डाटा वगैरह बनाते हैं। यहाँ पर हमारा व्यास विधि हो जाएगा उत्तर के रूप में। निम्नलिखित में कौन सी गद्य शिक्षण की विधि नहीं है? गद्य शिक्षण, गद्य अर्थात कहानी वगैरह का जो सेगमेंट होता है, प्रोज सेगमेंट, तो कौन सा नहीं है? तो गीत विधि, गीत किसके अंतर्गत आता है? पद्य के अंतर्गत आता है, पद्य, पोइट्री, यही तो नहीं हो जाएगा ना। शब्दार्थ कहानी के अंत, अंत, अंतर्गत रहता है, व्याख्या, प्रश्नोत्तर, एक नंबर उत्तर होगा। कविता शिक्षण की व्यास विधि का प्रयोग किस स्तर पर सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? व्यास विधि का प्रयोग व्यास महोदय के अनुसार प्रस्तावित थी। तो प्राथमिक स्तर, माध्यमिक स्तर, प्राथमिक स्तर, उच्च कक्षाओं में, उच्च कक्षाओं में प्रयोग होता है व्यास विधि। माध्यमिक आपको बताया गया सिक्स टू एट, ग्यारह से चौदह वर्ष की उम्र, और इससे ऊपर नाइन क्लास से ऊपर नाइन क्लास आदि तो उच्च कक्षाओं के रूप में लेना है। तो खैर नेक्स्ट, निम्न में कौन सी व्याकरण शिक्षण का सिद्धांत नहीं है? अरे बाबा, व्याकरण शिक्षण का सिद्धांत नहीं है, उपरोक्त सभी जो है ना हमारा क्या हो जाएगा, ये भी है, ये भी है व्यर्थता का सिद्धांत, समन्वित सिद्धांत, हाँ व्याकरण शिक्षण का अनिवार्यता का सिद्धांत, सिद्धांत है व्याकरण शिक्षण का सिद्धांत। व्याकरण हमारे जीवन का पार्ट है, हमारे अधिगम का, लर्निंग का पार्ट है, अनिवार्य है। व्याकरण शिक्षण का व्यर्थता का सिद्धांत, व्यर्थता का सिद्धांत ये शायद टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है साहब। इस प्रश्न को छोड़ देंगे, रहने दें इस प्रश्न को। समन्वित शिक्षण व्याकरण सिद्धांत के नहीं है, ये क्या कहा जा रहा है, इस प्रश्न को ड्रॉप करें दोस्त। नेक्स्ट प्रश्न, हर्बर्ट की पंचपदी के अनुसार कौन सा, हर्बर्ट ये पंचपदी प्रणाली जानते हैं ना संस्कृत में खास तौर पर, हर्बर्ट की पंचपदी प्रणाली, तो क्या होता है उसका तीसरा चरण, आदर्श विधि का तीसरा चरण है। तो प्रस्तावना, उद्देश्य कथन, प्रस्तुतिकरण, गृह कार्य, तो क्या हो जाएगा प्रस्तुतिकरण। यह तीसरे चरण में आता है, तीसरा स्टेप होता है। पहला क्या होता है साहब, प्रस्तावना, प्रस्तावना पहला होता है। फिर दूसरे रूप में क्या होता है, उद्देश्य कथन, उद्देश्य कथन दूसरा, दूसरा स्टेप होता है। पहला प्रस्तावना, दूसरा उद्देश्य कथन, तीसरा प्रस्तुतिकरण, और चौथा बोध प्रश्न, अंडरस्टैंडिंग, और अंत में गृह कार्य। बोध प्रश्न और अंत में गृह कार्य। यह हर्बर्ट की आदर्श विधि, आदर्श शिक्षण पद्धति की है स्टेप, सोपान, स्टेजेज, चरण। यहाँ हमारा सी नंबर उत्तर हो जाएगा। पुनः एक बार सुने मित्र, पहला होता है हर्बर्ट के पंचपदी प्रणाली के अनुसार प्रस्तावना, उद्देश्य कथन, प्रस्तुतिकरण, बोध प्रश्न, गृह कार्य, होमवर्क, दत्त कार्य। मिलते हैं पुनः किसी दमदार वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।